नमस्कार and welcome you all at IndoLogus. मेरा नाम है पवन कुमार और आज का हमारा टॉपिक है प्रोमिनेंट श्राइन्स एंड रिवर। मंदिरों से रिलेटेड मैं पहले दो वीडियो बना चुका हूँ, टेम्पल रन और टेम्पल रन कह रहा हूँ, टेम्पल पार्ट वन और टेम्पल पार्ट टू करके आप indologus पे सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी। ठीक है, ये वीडियो, ये जो कंटेंट है ये आपको उन वीडियो से रिलेटेड, उस डेटा से रिलेटेड आपको बूस्टर का काम करेगा। ठीक है, बूस्ट करेगा आपको। बस इसमें हमारे को तीन चीज़ें देखनी है कि मंदिर, उसकी लोकेशन क्या है, ठीक है, और वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, और अगर कुछ एक्स्ट्रा होगा तो वो देख लेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो। सबसे पहले एक छोटा सा कोट, कर्मा। कर्मा आप लोग जानते हैं, जो हम करते हैं वही पाते हैं। तो कुल मिलाकर के आपको आपका जो ये प्रीशियस टाइम चल रहा है, जो आपको घर वालों के सपोर्ट से तैयारी करने का या फिर अपने जीवन को सुधारने का मौका मिला है, तो उसको अच्छे से यूज़ करना है, अच्छा इनपुट डालना है ताकि आपको एंड में अच्छा आउटपुट मिल सके। वो किसी भी सेंस में मिल सकता है। जब बस ये लोग आप लोग माइंड में ये रखिएगा कि अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं भी मिलती तो मैं तैयारी इतने अच्छे से करूँगा, मैं अपने व्यक्तित्व का विकास इतने अच्छे से करूँगा कि मैं ज़िंदगी में किसी भी मोड़ पे हार ना मान जाऊँ, ठीक है, या मैं मात ना खाऊँ। इस तरह से आपको माइंडसेट रखना है अपना, पॉजिटिव रहें। और देखिए, ये कहना आसान है, आ, मैंने भी ऐसा कुछ खास अचीव अभी तक नहीं किया है, लेकिन हम कंटिन्यूसली क्या कर सकते हैं, या तो हम नेगेटिव चीज़ों को लेकर बैठ सकते हैं, या फिर हम अच्छा आ, अच्छा चाहने के लिए अच्छे कामों को कर सकते हैं, अपने कर्मों को कर सकते हैं। बस यही था इसमें, कर्मा जो हम करते हैं वही पाते हैं, ज़्यादा सोचना नहीं है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं अपनी वीडियो। यह है हमारा पहला क्वेश्चन, श्री रंगम रंगनाथ स्वामी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? ये सारे टेम्पल्स मैं आपको उन प्रीवियस वीडियो में करा चुका हूँ, आप लोग सर्च करेंगे मिल जाएगा। बस यहाँ पे हमारे को लोकेशंस और कुछ रिवर्स देखनी है, श्राइन्स के किस किस किनारे हमारा कौन सा मंदिर बस बसा हुआ है। ठीक है, इसका आंसर है ऑप्शन सी कावेरी। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर हमारा कावेरी नदी के तट पर, कावेरी नदी के किनारे ही बसा हुआ है। ठीक है, और ये कहाँ है हमारा? तमिलनाडु के अंदर। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, नर्मदा नदी के तट पर कौन सा मंदिर स्थित है? इसका आंसर है हमारा ऑप्शन ए ओमकारेश्वर टेम्पल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, और ये मध्य प्रदेश में है। बस ये तीन चीज़ें देखनी है इसमें। ठीक है, क्या चीज़ कहाँ है, दो तीन चीज़ें जो भी हैं वो देखना है। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग किस नदी के किनारे स्थित है? ठीक है, answer is option D Kshipra नदी के किनारे हमारा महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक। ठीक है, महाकालेश्वर कहाँ पर है? क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है, और ये कहाँ पर है? एमपी के अंदर। नेक्स्ट, त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग किस नदी के तट पर स्थित है? Answer is option B Godavari नदी के किनारे बसा हुआ है हमारा कौन सा? त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग, और ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर उत्तर प्रदेश में स्थित है? उत्तर प्रदेश में कौन सा मंदिर स्थित है हमारे को यही देखना है। ऑप्शन सी काशी विश्वनाथ मंदिर को देखते हैं हम, कहाँ पर मिलेगा हमारे को? उत्तर प्रदेश में मिलेगा।
और ऑन the bank of, मतलब कुल मिला के अगर हम देखो उत्तर प्रदेश और बिहार, जब आपके माइंड में ये दो शब्द आप सुनने को मिले, आपके कान से जाए आवाज़ माइंड तक कि गंगा, सॉरी उत्तर प्रदेश और बिहार, मेनली बिहार की बात करोगे तो आपको माइंड में एक ही एक ही नदी रखनी है, जो अगर कोई क्वेश्चन बनता है और आपको तुक्का लगाना है तो अगर शोक बोलेगा तो बिहार के लिए आप कोसी लगा दोगे, वरना मेन रिवर वहाँ की गंगा ही है। और यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश की नदी भी पूरी कौन सी है, गंगा ही है, क्योंकि गंगा पूरे उत्तर प्रदेश को क्रॉस करते हुए, पूरे बिहार को क्रॉस करते हुए तब जाती है बांग्लादेश के अंदर। तो मेन चीज़ अगर आप देखोगे तो उत्तर प्रदेश में दो नदियाँ, यमुना और गंगा। अगर आप बिहार में जाते हो तो मेनली अगर कोई ऐसी नदी जो विनाश कर रही है तो वहाँ पे होगी कोसी, ठीक है, क्योंकि वो अपना रास्ता बदलती है। और मेन नदी कौन सी होगी वहाँ की भी, गंगा होगी, क्योंकि गंगा बिहार को बीचों बीच से दो हिस्सों में बांट देती है, ठीक है, अपर बिहार और लोअर बिहार, इस तरह से देख सकते हो आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्वेश्चन। केदारनाथ ज्योतिर्लिंग मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? केदारनाथ, ठीक है, ये है हमारा मंदाकिनी नदी के तट पर, और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। बद्रीनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? अच्छा ये बताओ, केदारनाथ में जो बाढ़ आई थी वो कौन से ईयर में आई थी? ठीक है, जैसे 2013-14 ऑप्शन मैंने बता दिए, आप लोग मुझे कमेंट बताओ कब आई थी। बद्रीनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? बद्रीनाथ की बात चल रही है। Answer is option B Alaknanda, ठीक है, और ये कहाँ पर मिलेगा आपको? उत्तराखंड के अंदर मिलेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर कावेरी नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, कौन सा मंदिर कावेरी नदी के तट पर स्थित है? Option A Shri Nimishamba temple, ठीक है, कावेरी नदी के तट पर कौन सा मंदिर स्थित है? श्री निमिषम्बा टेम्पल। नेक्स्ट, और यह है कहाँ पर? कर्नाटका के अंदर है। केरल में वलपट्टनम नदी के तट पर कौन सा मंदिर स्थित है? वलपट्टनम नदी के तट पर कौन सा मंदिर स्थित है? यही है मंदिर, इसको देख सकते हो, ये है आपका ऑप्शन बी मुथप्पन टेम्पल, ठीक है, केरल के अंदर सा बात हो गई है। तख्त श्री हजूर साहब नांदेड़ किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन is D Godavari नदी के तट पर बसा हुआ है हमारा कौन सा? तख्त श्री हजूर साहिब, ठीक है, और नांदेड़ इन महाराष्ट्र। यहाँ पर है कुछ चीज़ें मैंने इसकी लिस्टिंग कर दी है, तो उसको आप देख सकते हैं। ये बारह ज्योतिर्लिंग हैं। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो जो मैंने बताया था, मैं कहा मैंने कहा था कि आपको मैं एक लिस्टिंग दे दूंगा पूरी, तो ये वही लिस्ट है। नॉर्मल इसको आपको रट लेना है, ठीक है। और रटने से भी अच्छा कि आप जैसे मैं गुजरात बोलूँ ना, तो आप लोग कुछ मत करना, आप लोग बस माइंड में सोचना इंडिया का मैप, और इंडिया के मैप में गुजरात की लोकेशन किधर है, ठीक है, वेस्ट साइड में, वेस्ट वेस्ट साइड में है ना, पाकिस्तान से सटा हुआ नीचे की तरफ। तो आपको इस तरह से लोकेशन याद रखनी है ताकि आपको लोकेशन के साथ ही चीज़ें याद हो जाएं, क्योंकि ये बहुत अच्छा तरीका मैं मेरे को तो लगता है कि इस तरह से याद हो जाती हैं, खास करके जब हम बात करते हैं मैप की, ठीक है।
अब जैसे पहला ज्योतिर्लिंग सोमनाथ टेम्पल, इसकी लोकेशन क्या है? सौराष्ट्र, ठीक है। सौराष्ट्र कहाँ पर है? गुजरात के अंदर ही है और सौराष्ट्र की क्रिकेट की टीम भी है काफ़ी फेमस, ठीक है। सौराष्ट्र में। अब गुजरात, अब मैंने गुजरात बोला ना, तो आप गुजरात की लोकेशन सर्च कर लो, इंडिया का मैप प्यारा सा हाथ खोल के खड़ा है हमारा भारत, ठीक है। उसी बीच में वेस्ट साइड पे सबसे वेस्टर्न जो आपका स्टेट मिलेगा आपको इस तरफ मिड के मिड में, तो वो हो गया हमारा गुजरात। इसके बाद नीचे आ जाओ, नागेश्वर ज्योतिर्लिंगा, ठीक है। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग कहाँ पर है हमारा? देवभूमि द्वारका डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद बात करते हैं हम, ये कहाँ पर है? गुजरात में। ये दोनों कहाँ पे हो गए? गुजरात, ठीक है। गुजरात में दो हो गए हैं, सोमनाथ और नागेश्वरा, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। नेक्स्ट है हमारा थर्ड मल्लिकार्जुन स्वामी टेम्पल या फिर ज्योतिर्लिंगा हमारा, ये है श्रीशैलम में और ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश। श्रीशैलम के बारे में एक चीज़ और भी याद रखिएगा, 2020 का प्री यूपीएससी, ठीक है, उसमें क्वेश्चन बना था ये वाला कि भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो वो श्रीशैलम टाइगर रिजर्व ही है, जो क्षेत्रफल के अनुसार एरिया वाइज भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, ठीक है। इसकी लोकेशन कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश। अब आंध्र प्रदेश चले जाओ, आंध्र प्रदेश जाओगे आप वेस्ट ईस्ट साइड में जाओगे ना, तो वहाँ मिलेगा आपको, पश्चिम बंगाल से नीचे की तरफ आओगे तो आपको आंध्र प्रदेश मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से लोकेशन बस माइंड में सोचो ताकि आपको लोकेशन के साथ याद हो जाए। ये आपको सुनने में लग रहा होगा कि सर तो बकवास कर रहे हैं, करने दो, हम क्या करेंगे, हमें तो याद हो जाएगा, लेकिन इस तरह से कर लोगे तो एग्जाम में याद आ जाएगा। मतलब कुल कुल मिलाकर के कॉन्सेप्ट समझ लो ताकि क्वेश्चन कुछ भी आ जाए तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियरिटी रहे। नेक्स्ट है आपका महाकालेश्वर उज्जैन में, ये है आपका एमपी के अंदर। ओमकारेश्वर ये है आपका Khandwa district MP. Kashi Vishwanath temple Varanasi के अंदर उत्तर प्रदेश में। केदारनाथ, ये केदारनाथ तो आपका उत्तराखंड में है ही, ठीक है, लोकेशन भी केदारनाथ ही है और उत्तराखंड के अंदर है। वैद्यनाथ टेम्पल ये है आपका देवघर झारखंड के अंदर। इसके बाद बात करते हैं हम रामेश्वर। रामेश्वर तो पता ही है, सबसे खूबसूरत जगहों में से एक, सदर्न भारत जो है हमारा, सदर्न इंडिया, वहाँ पर रामेश्वर और तमिलनाडु में। इसके बाद है हमारा ग्रीनेश्वर, ये है आपका नियर एलोरा औरंगाबाद में महाराष्ट्र के अंदर। त्र्यंबकेश्वर टेम्पल नासिक में महाराष्ट्र के अंदर दोबारा हमारे को मिलेगा। और भीमशंकर पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है। अब जब आपको पीपीटी मिलेगी ना, तो वैसे तो सारे लिस्ट वाइज हैं कि एमपी एमपी एक साथ, उत्तर प्रदेश एक साथ, उत्तराखंड के सारे एक साथ हैं, ठीक है, महाराष्ट्र के तीनों एक साथ हो गए हैं, तो सब चीज़ें कुल मिला के साथ ही हैं। यहाँ पे हमारी वीडियो का एंड नहीं होता है, जैसा कि आप जानते हो पवन सर आपको बिल्कुल प्रॉपर कराएंगे करंट अफेयर, ठीक है। बिना करंट अफेयर के मैं आपके एक भी स्टैटिक वीडियो नहीं बनाता, ताकि आपके करंट अफेयर के साथ लिंक बना रहे। करंट अफेयर को देखो, ये एग्जाम टाइम में पढ़ने की मत सोचना कि जब एग्जाम आएगा तब पढ़ लूँगा, वैसे मुझे उम्मीद है आप लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन साथ साथ हर वीडियो में छोटा सा करंट अफेयर पढ़ोगे ना तो आपको इसका एक बहुत बड़ा, मतलब ये छोटा इनपुट बड़ा आउटपुट इस तरह से है, ठीक है।
Name change in India, कुल मिलाकर के जिस जिसके नाम अभी चेंज हुए हैं। और ये ना ऐसे करंट अफेयर हैं, मैं हमेशा ऐसे ही लाता हूँ कि वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही रहें और एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही होते हैं, ठीक है। छोटा सा लिया है, दस बारह ही हैं, तो उनको कर लेंगे ताकि हमारे माइंड में सेट हो जाए। और ये अभी तक के हैं, कुछ अगर होगा तो नई वाली जब मैं मैगजीन वगैरह कुछ लूँगा या फिर गूगल पर सर्च करूँगा तो उसको नेक्स्ट वीडियो में कर, उसमें लिंक कर दूँगा, ठीक है। ओल्ड, जैसे दौलताबाद फोर्ट, इसका नाम कर दिया गया है देवगिरी फोर्ट, ठीक है। यही यही करना है, कुछ ज़्यादा नहीं करना। राजपथ, इसका नाम कर दिया गया है कर्तव्य पथ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसका नाम कर दिया गया है शहीद भगत सिंह, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं औरंगाबाद, इसका नाम कर दिया गया है संभाजी नगर, ये इंपॉर्टेंट है। उस्मानाबाद, इसका नाम कर दिया गया है धाराशिव। नेक्स्ट नवी मुंबई एयरपोर्ट, इसका नाम कर दिया गया है DB Patil international airport, okay. यहाँ नेक्स्ट देखिए मियाँ का बाड़ा, मियाँ का बाड़ा, इसका कर दिया गया है महेश नगर हॉट, महेश नगर हाल्ट भी बोल सकते हैं, कुछ भी आप पढ़ सकते हैं इसको। येस म्यूचुअल फंड, इसका नाम कर दिया गया है white oak capital mutual fund, ठीक है। इस तरह के ये आपके एग्जाम में फंस जाते हैं, तो आप इसको इस पर थोड़ी सी अपनी पैनी नज़र रखिएगा। और इसके साथ साथ कौन सा वाला आपका राजपथ, राजपथ वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं पेपर में आएगा ज़रूरी है, ठीक है। अब इसके बाद है ये Kevadia railway station, railway station, Rajpath और आपका ये मैंने बताया ना अभी कौन सा, ये येस म्यूचुअल फंड, इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। केवड़िया रेलवे स्टेशन, ये इसका नाम कर दिया गया है आपका एकता, ठीक है, एकता नगर रेलवे स्टेशन। अब जैसे इसको इस तरह से एग्जांपल लगा लो कि एकता कपूर रेलवे स्टेशन में घूम रही थी, कौन से रेलवे स्टेशन पे, केवड़िया पे, बेकार था पर अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है, हंसो मत। नेक्स्ट है आपका झांसी रेलवे स्टेशन, ये है आपका वीरांगना लक्ष्मीबाई, ठीक है, ये तो पता ही होगा। जवाहरलाल नेहरू रोड, इसका नाम कर दिया गया है नरेंद्र मोदी मार्ग, 2022 के ही हैं ये, ठीक है। यहाँ होता है हमारे वीडियो का एंड। मुझे उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ छोटा सा लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और बच्चों को शेयर कर देना, और अच्छे अच्छे से कमेंट कर देना। गलत लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, मैं उसको अपडेट कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, अपने अंदर भी अपडेशन ले आऊँगा, ठीक है। Thank you.